नमस्कार, Adarsh Shikshan Sansthan ऑनलाइन क्लास में आप सभी का हार्दिक स्वागत। आज हम कक्षा अष्टमी विषय हिंदी रचना, इसके अंतर्गत विशेषण के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले विशेषण की परिभाषा देखते हैं। संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताने वाले शब्द को विशेषण कहते हैं। अर्थात जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता यानी गुण को प्रकट करने वाले शब्द होते हैं, उनको विशेषण कहते हैं। जैसे अच्छा लड़का, तीन पुस्तकें, नई कलम इत्यादि। इन शब्दों में अच्छा, तीन और नई शब्द विशेषण है, जो विशेष्य की विशेषता बतलाते हैं। अब हम विशेषण के भेद जानेंगे। विशेषण के पांच भेद होते हैं। गुणवाचक विशेषण, परिमाणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण, सार्वनामिक विशेषण और व्यक्तिवाचक विशेषण। तो ये विशेषण के पांच भेद हैं। सबसे पहले गुणवाचक विशेषण। गुणवाचक विशेषण में जिस विशेषण से किसी संज्ञा या सर्वनाम का गुण प्रकट हो उसे गुणवाचक विशेषण कहते हैं। इसके अंतर्गत गुण प्रकट होते हैं, जैसे अच्छा, चालाक, बुद्धिमान। गुण के साथ साथ किसी भी संज्ञा सर्वनाम के दोष भी प्रकट होते हैं, जैसे बुरा, गंदा, दुष्ट। ये जो दोष हैं ये भी गुणवाचक विशेषण में आते हैं। रंग, रंग में काला, लाल आदि। फिर है आकार, लंबा, छोटा, गोल आदि। आगे है अवस्था। किसी भी व्यक्ति यानी प्राणी की अवस्था के बारे में, उसकी अवस्था कैसी है, बीमार है, घायल है। और स्थान, स्थान में जैसे पंजाबी, भारतीय, बंगाली। विशेषण संज्ञा या सर्वनाम के नाप तोल का बोध कराने वाले शब्दों को परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। इसमें निश्चित परिमाणवाचक, जिससे निश्चित नाप या तोल का बोध होता है, जैसे लीटर, मीटर, किलोग्राम, टन, तोला आदि शब्द होते हैं। उदाहरण के लिए एक लीटर दूध, चार किलोग्राम शक्कर, पाँच मीटर कपड़ा। तो इस प्रकार के जो शब्द है वो निश्चित परिमाणवाचक विशेषण में आते हैं। फिर है अनिश्चित परिमाण। अनिश्चित परिमाण में परिमाण का, नाप का, तोल का बोध नहीं होता है। निश्चित निश्चित बोध नहीं होने के कारण इसको अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण कहा जाता है। इसमें थोड़ा, ज़्यादा, बहुत, कम, अधिक, सारा आदि शब्द आते हैं, जिनसे निश्चित नाप तोल का बोध नहीं होता है। अब हम संख्यावाचक विशेषण के बारे में पढ़ेंगे। संख्यावाचक विशेषण में संज्ञा और सर्वनाम की संख्या का बोध होता है। संख्या चाहे निश्चित हो चाहे अनिश्चित हो। तो सबसे पहले अनिश्चित संख्या में कम, ज़्यादा, थोड़ा, बहुत, अधिक, सारे इस प्रकार के शब्द आते हैं। उदाहरण के लिए जैसे कुछ घर कच्चे हैं, तो कुछ शब्द से निश्चित संख्या का बोध नहीं होता है, तो ये अनिश्चित संख्या में आता है। फिर है निश्चित संख्या। निश्चित संख्या में सबसे पहले गणनावाचक, जिनको गिना जा सकता है, एक, दो, तीन। जैसे तीन लोग बातें कर रहे थे, तो ये जो तीन शब्द है ये लोगों की संख्या का बोध करा रहा है, तो यहाँ पर ये निश्चित संख्यावाचक है। फिर है क्रमवाचक, पहला, दूसरा, तीसरा, जो कि क्रम के अंतर्गत आते हैं। दूसरा लड़का अच्छा है, तो यहाँ पर ये जो क्रम का बोध कराने वाला है संख्या शब्द, ये संख्यावाचक विशेषण कहलाता है, निश्चित संख्यावाचक। उसी प्रकार आवृत्तिवाचक। आवृत्तिवाचक में दुगुना, तिगुना, इकहरा, दोहरा, ये शब्द आते हैं आवृत्तिवाचक में। जैसे घी दुगुना है, दुगुना यानी डबल, दो गुना। इसके आगे समूहवाचक। समूहवाचक में ऐसे शब्द होते हैं जिनसे समूह का बोध होता है, जैसे दोनों, पांचों, सातों। ये ऐसे शब्द है जो समूह का बोध कराते हैं। अगला है सार्वनामिक विशेषण। जब कोई सर्वनाम शब्द संज्ञा सबसे पहले आए तथा वह विशेषण शब्द की तरह संज्ञा की विशेषता बताए, उसे सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। जैसे वह आदमी व्यवहार से कुशल है, कौन छात्र मेरा काम करेगा। तो इस प्रकार ये शब्द हैं जो सर्वनाम शब्द है और अन्य संज्ञा शब्दों की विशेषता प्रकट करते हैं।
और संकेतवाचक विशेषण में पुरुषवाचक और निजवाचक सर्वनामों को छोड़कर बाकी सभी सर्वनाम संज्ञा के साथ प्रयुक्त होकर सार्वनामिक विशेषण बन जाते हैं। सार्वनामिक संकेतवाचक का दूसरा नाम है विशेषण का। तो इसमें जैसे यह मूर्ति, ये मूर्तियाँ, वह मूर्ति, वे मूर्तियाँ। फिर है अनिश्चयवाचक में कोई व्यक्ति, कोई लड़का, कुछ लाभ, ये सभी सर्वनाम के भेद है जो कि संज्ञा शब्दों के आगे लगकर उनकी विशेषता प्रकट कर रहे हैं। जैसे प्रश्नवाचक सर्वनाम में कौन आदमी, कौन लोग, क्या काम, क्या सहायता। आगे है संबंधवाचक, जो पुस्तक, जो लड़का, जो वस्तु आदि शब्द, ये जो कि संज्ञा की विशेषता बताते हैं, किंतु ये सर्वनाम शब्द है। आगे है व्यक्तिवाचक विशेषण। जो शब्द असल में व्यक्तिवाचक संज्ञा से बनते हैं और विशेषण शब्दों का निर्माण करते हैं, वे शब्द व्यक्तिवाचक विशेषण कहलाते हैं। जैसे लखनऊ से लखनवी। इसके अन्य उदाहरणों में मुझे भारतीय खाना बहुत पसंद है, तो यहाँ पर भारतीय जो शब्द है वो भारत शब्द देश नाम शब्द से बना है। इसके पीछे ये प्रत्यय लगा है जो कि खाना की विशेषता बता रहा है। आपका ये लखनवी अंदाज मुझे अच्छा लगा। बनारसी साड़ी मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है। यानी जिस स्थान विशेष में कोई अगर वस्तु प्रसिद्ध है तो उस स्थान उस स्थान की वस्तु के नाम से पहले स्थान का नाम सूचित किया जाता है। जैसे बनारसी साड़ी, तो वस्तु की लोकप्रियता के कारण स्थान का भी आगे नाम जोड़ा जाता है, जिससे उस वस्तु की विशेषता प्रकट होती है। हमारी दुकान पर जयपुरी मिठाइयाँ मिलती हैं। तो इन उदाहरणों में आपने देखा भारतीय, लखनवी, बनारसी, जयपुरी, ये शब्द क्या है, हमें खाने, अंदाज आदि के बारे में बता रहे हैं, इसलिए ये व्यक्तिवाचक विशेषण हैं। तो इस प्रकार ये विशेषण शब्द के भेदों के नाम और उनकी परिभाषाएँ आदि हमने जाना।